लुइवड, वेल्कम बैक वीवर्स so वीवष आज मैं आपके लिए जो समय ओन baru रिडिंग कने जा रिया हूए उसम में हमने लिए ऑपक घालु समय वाकुचिया एंगे में धूत पर दो समय कम के घृज पर बाकि पर दुंत है ठीक है तो दोनों के एनरजी गाईज यहां पर हम चेक करने वाले हैं जन्ना कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है सभी के लिए रीडिंग की जा रही है हो सकता है हर एक से हर एक बात रेजोनेट ना हो सिच्वेशन में क्या जल रहा है 10 of pentacle, 7 of swords, 5 of cups, 6 of vents, 9 of pentacle, 3 of cups, 9 of 10 of swords, 10 of swords and the moon मून के यहां पर क्यों आया है divine angels मून के यहां पर क्यों आया है 8 of swords, bottom the deck energy है so third party situation में क्या चल रहा है third party situation में वीवर्स चीज़े आपके सामने है ठीक है ऐसा ही आपे अब देखी सकते है यह सब यह राशियों के लिए reading है सबसे बहुत हम आपको यह बता दे आपके person की यहां पर हम कुछ है ना जिसको clarify करेंगे सबसे बहले तो यहां पर हम देख सकते है कि इनके relationship में अभी फिलाल कुछ अच्छा तो नहीं चल रहा है ऐसा तो नहीं बोला जा सकता कि सब चीजे सौट आउट है सब चीजे अच्छे चल रही है बहुत हो सकता है को हर एक से reading resonate ना हो लेकिन जो messages आएंगे जो जिस तरह के हम यहां पर card receive कर पारें मतलब message receive कर पा रहे हैं हम आपको वहीं बताएंगे ठीक है तो आपके according कुछ लोग के according की reading 100% translate होगी कुछ लोग के according नहीं भी होगी तो आप देख लेना ठीक है तो जो higher energy होती है वहीं आपको मिलेगी तो इनके relationship में वीवर्स सबसे पहले हम देख सकती तरह की deceiving energy है unsatisfying energy है ठीक है रिग्रेट energy है और painful energy है और ऐसा नज़र आ रहा है reality versus expectation something is different ऐसा नज़र आ रहा है तो कहीं नहीं गई आपका जो person है वो third party situation में third party connection में बहुत enjoy तो नहीं कर रहा है as per this card जो यहां पे card नज़र आ रहा है यहां पर हम देख सकते हैं कि कहीं नहीं जो third party है जो third party इनके connection में इनके आपके person की life में आई थी ऐसा नज़र आ रहा है कि वो किसी उदेश यह से आई थी ठीक है उसके आने का एक बहुत ही घहरा और बड़ा motive था वो था money matter ठीक है वो money matter को लेके ही यहां पर चीज़र नज़र आ रही है मतलब कि वो वेक्ति इनके साथ में जुड़ी या जुड़ा इस वज़े से था क्योंकि आपके जो person हो सकता है कि कहीं ना कहीं उसको financially या तो हो सकता कि आपके person को financially बड़ा देख रही थी ठीक है तो मतलब या तो या तो यह ऐसा हो सकता जो उसकी expectation को fulfill नहीं कि है third party की और उसने तो यही सोच कि क्योंकि उसका एक perception था उसने एक अपना जो target था वो बनाया था कि अगर वो इनसे जुड़ेगी या जुड़ेगा तो भई वो उसको यह चाहिए जो इनके पास है इसमें money matters आते हैं इसमें properties आती है इसमें financial gains आते हैं हर तरह की तो आपके person ने या उनकी आपके person की तरफ से ठीक है वो चीज़े उनको offer नहीं की गई वो चीज़े उनको provide नहीं की गई या फिर अगर उन्होंने provide कर दी तो उसका जो motive था वो fulfill हो गया कहीं नगहीं ऐसा नजर आ रहा है कि सारा का सारा जो खेल था या पर वो financial issues उसको लेके था अब ही क्या हुआ इसको लेकर दोका मिला आपके person को ठीक है एक होता है कि सीधे सीधे धोका मिलना ठीक है एक होता है धोका expect बिलकुल भी नहीं था और वो इस तरीके से मिलेगा ये तो बिलकुल भी नहीं सोचा था एक तो धोका और उपर से उसको समझ लो कि आप बहुत ही बुरी तरहां से मिलना intentionally कभी इनसान किसी की भापी नहीं पाया तो आपके person ने भी बिवर्स थटपटी की जो intention थी वो भापी ही नहीं थी जीसे किते हैं कुछ तो ऐसास हो जाता है कुछ तो six cents काम करती है आपके person की जो energy बता रही है कि इनके कोई भी six cents या तो उन्होंने सुनी ही नहीं या इनके काम ही नहीं की ठीक है ये तो हमेशा से यही सोचते रहे गया ये विक्ती मुझे बहुत प्यार करती है कि ये विक्ती मुझे बहुत प्यार करता है इसलिए मेरी साथ में शादी करना चाहती है या फिर इसलिए मेरे साथ में ये जोड़ना चाहता है ठीक है ये ये मेरा होना चाहता है ठीक है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कहा था वो तो सरफ इसी चीज़ को देख रहे थे ना उनके दिल दिमाग में उनके जहन में सरफ यही थी, यही इमेज बनी हुई थी, कि यह वेक्तिम उससे बहुत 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 प्यार करती है इसके अंदर ना तो कोई छल है ना ही कोई कपट है, तो वो दिखावे के एनरजी यहाँ पे कही ना के नजर आई है कि जो थी, अंदर ये अंदर वेक्तिक शड़यंतर लेके चल रही थी या उसके दिमाग में शड़यंतर था तो यह चीज़े आपके परसन नहीं भाग पा रहे थे इस वज़े से इनको दोका मिला है वीवर्स, ठीक है कहते हैं भोली सूरत दिल के खोटे, नाम बड़े दर्शन चूटे, तो वहीं यहाँ पर हो गया है आपके परसन के साथ में आज आपके परसन वीवर्स आपसे भी दूर हो गए है ठीक है, एमोशनली मुझे ऐसा नजर आरा है काफी हर्ट, काफी ट्रिगर मेहजूस कर रहे है दिन रात दिन रात की एनरजी गाईज, यहाँ पर यही नजर आ रही है आप देखो, दो एनरजी हैं यहाँ पर या तो यह वेक्ति आप ही को याद कर रहा है आपका जो परसन, अभी देखेंगे आपके लिए फीलिंग्स में जो आएंगे, या तो यह वेक्ति आपको याद करें कि यार इसमें आपके साथ में गलत क्यों किया ठीक है या फिर यह कहें कि वो उस धोके को नहीं भूल पा रहा है या फिर उस वेक्ति ने जो किया है वो उसको एहसास मतलब जो हो रहा है उसको बिलीव नहीं कर पा रहा है मतलब कहीं नहीं कि इमोशनली आप आपको परसन यहां पर ट्रिगर नजर आ रहा है जैसे कि अभी भी अगर मैं देखूं कुछ लोग के पार्टनर तो उसी वेक्ति कि आने के इंतजार में बैठे हुए हैं कि नहीं वो आएगी नहीं वो आएगा वो मुझे दोका देके नहीं गई है वो ऐसा नहीं गई है जैस इसा नहीं जब आके परसंटर एगशा पर यहीं देखी जा सकती है ठीक है तुक है स्टक है आपके परसंट बहुत ज़्यादा काफी लोगों के साथ में ऐसा नजर आ रहा है कि थित पर्ड़ग के बीच में काफी ज़्यादा इस समय आर्ग्यमेंट हो रहे है यह काफी कोई solution कुछ भी इनको समझ में नहीं आ रहा इस तरह की situation है तो आपके person भी पर third party में जाके बहुत कुछ अच्छा करके या फिर पाके या अपने लाइफ को enjoy सरते वे तो नहीं नचला रहे लेकिन आपके person यह जरूर देख रहे हैं कि third party is enjoying, third party जो है वो काफी enjoy कर रही है कि आपका जो person है वो किस इस्थिती से गुजर रहा है, वो किस तरह की painful situation से गुजर रहा है वो किन हालातों को उसने जिया है या किन हालातों को उसने face किया है, ऐसा energy का यहां पर नजर भी आ रही है तो अगर हम देखें viewers तो overall very very traumatic energy है जहां पर आपके person के life में एक बहुती painful trauma से, depression से, anxiety से आपका जो person है वो यहां पर गुजरता हुआ कहीं न कहीं नजर आ रहा है, ठीक है, तो यह third party situation में हालात भी वर्स हो गए है, जहां पर आपका person अभी भी stuck है मतलब मैं यह कहूंगी, इतना कुछ होने के वावजूत भी हाँ पर कोई movement की energy नहीं है यानि कि कहीं नजर आ आपका person अभी भी इस third party के relationship के अंदर completely अभी stuck ही है वो वहां से या तो निकलना ही नहीं चाहते हैं अभी भी, क्योंकि उमीद लगा के बैठे हैं या फिर वो निकल नहीं पारें क्योंकि उन्होंने अपने वापसी के जो रास्ते हैं वो बंद कर दिया है ठीक है तो यह वही situation है जहां पर इंसान की life में वो stuck है ठीक है अब वो stuck तो हर एक के लिए different different हो सकता है कि कोई वैक्ति अपनी life में इतना जादा कुछ करके अपनी life में आगे बढ़ा है जैसे कहते हैं कि कईना की हजी को खतम कर देना हर रास्ते को खुद से बंद कर देना तो फिर वापसी में कहा सचाएंगे जैसे रास्तों के निशान जैसे एक देखा एक चीटी अपनी life में आगे बढ़ती है तो एक line create करती है एक रास्ते बनाते हुए चलती है so that वो वापसी कर सके ठीक है उसे वापसी की याद रहे कि यहां वो इस रास्ते से आई थे आपके परसन तो जैसे ही ऐसा नजर आ रहा है कि वो अपने रास्तों को मिटाते हुए आए थे आगे बढ़ते हुए आए थे तो उनके लिए रवापसी के जो रास्ते हैं उनको नजर ही नहीं आ रहे हैं जबकि रास्ते अवेलिबल हैं लेकिन उनकी जो इमोशनली जो उनकी अंदर से बात आ रही है जो उनकी अंदर से आवाज आ रही है वो यह है कि वो शायद नहीं बढ़ सकते हैं लैसे आपके the magician के energy है ठीक है तो यह वैक दी कहीं नगे विवर्स ऐसा नजर आ रहा है आप में से काफी सारे लोगों के person आपको इस वक्त manifest भी कर गया ठीक है manifestation के energy है जिसे कह रहे है कि जो रास्ते जो रिष्टे वो तोड़के या छोड़के गए थे ठीक है काश वो उस रास्ते पे उस रिष्टे में वापसी कर सके ठीक है तो यह energy यहां पर दिख रही है कि जिस उमीद में जिस तरफ जिस तलाश में आपके person आग बड़े थे आज वीवर्स जिस रिष्टे को पाने की चाहत में आगे वड़े वो तो कहीं न कि यहां पर खतम हो चुका है उसने इनको तोड़ दिया उस रिष्टे अकर इन्होंने किसे से शादी भी किये ना वीवर्स तो भी इनको यह चीस समझ में आ गई है कि वो वेक्त की मुर्गे दाल बराबर हो गई है मतलब थर्ट पार्टी के लिए तो इनकी कोई वैल्यू नहीं रहा गई है ऐसा नजर आ रहा है यह अगर उन्होंने शादी भी किये ना तो शादी करके बड़े पश्टा रहे हैं आपके परसन ठीक है ऐसा कुछ लोग के लिए ऐसी एनर पादिश होता है ऐसा नहीं सोचते है अगर आपके सिच्वेशन से मैच करता है तो बात सुनो नहीं तो इसको स्किप कर दो ठीक है ऐसा मत करो तो देख लो वीवर्स यहां पर तो देखने है आपके लिए और आपके परसन क्या फिली कर रहे हैं तो प्लीज उन्यूवर्स procedure 10 ईनरजी फिली करता है यहां पर 20 शीवर्स कर चाहते हैं आपके अपके साथ में रिश्टे नहीं बइनिंग के साथ में शुरू करना चाहते हैं बांतियु ने शल्क हमने से कुछ नहीं काो आए। Aww this video sounds physics देजियो मेरा की हैं इता है मचैना आए चायों आप जाते हैं। जोंको वैरा की स्फिर शाइडे। जाला करें और दो दो और फेरी खादवा क多श तैंट को और आपके सिर्णा है। आपके लिए आपके परसन इस फैमिली में रिलेशन्शिप में क्यों आना चाह रहे है डिवाइन इंजल, डैविल, एंदी टैनो पंडिकल तो वीवर्स यहाँ पर जो इनर्जी आ रहे हो क्यों आना चाह रहे है सबसे फ़ल ऐसा नजर आ रहे है कि आपका जो परसन है जिसमी वेक्ति के साथ में वो कनेक्शन में है वो इस कनेक्शन से ओवर्गब करना चाह रहे है ठीक है, डैविल के इनर्जी हैं आपर क्या दिखाती है कहीं नहीं कि आपका जो परसन है वो यह समझ चुका है देखो कि वो सरफ उस वेक्ति से जुड़ा था जैसे कहते हैं कामुक भावना किसी की तरफ या किसी डैविल कनेक्शन में आपका परसन किसी कार्मिक कनेक्शन में आपका परसन फस गया ठीक है तो शुरुवाती टाइम हो सकते हैं के connection का अच्छा हो शुरुवाती टाइम अच्छा हो लेकिन अभी जो है time वो अच्छा नहीं है इस तरह के situation वीवर्स यहाँ पर आ रही है तो मैं एक ही card रखूंगी क्योंकि आपके person यहाँ पर करीना की एक reason यहाँ पर बता रहे ह या फिर वो एक जबर्दस्ती का बनायाव connection था ठीक है तो जिसे कहते न वह एक जिरस्टिक contract type की इस तरह के energy तो इस connection में आने की और क्या बज़य है divine angel मेरे वीवर्स की तरफ आने की और क्या बज़य है night of winds अपनी जिन्दगी की वेक्ति नई शुरुवात करना चाहते है ठीक है तो यह एक बज़य है वीवर्स जहां पर आपके जो person है उनका उन्होंने जैसा सोचा था वैसा तो चीजे नहीं है ठीक है तो इसी वज़य से आपके person वीवर्स अपनी जिन्दगी की एक नई शु से अभी बहार निकलने की कोशिच आपके person कर रहे हैं तो अभी भी मैं यहीं कहूंगे stuck तो है ठीक है अभी भी कहीन के चीजे tolerate ही कर रहे है या कहीन के चीजे बैतर हो जाने का इंतजार ही कर रहे है ऐसा नजर आ रहा जबकि इनको पता है जबकि इनको पता है कि चीजे कही कि बहतर होना इंपॉसिबल है नियर टो इंपॉसिबल है लेकिन फिर भी थोड़ा इंतजार करेंगे आपके परसन अगर तक होता है तो ठीक है नहीं तब वो आपके पास वापसी कर ही लेंगे ठीक है तो यह energy guys यहां पर निकल के आई है I hope so आपके लिए reading helpful रहेगी और रही है तो इसे like share and subscribe करिएगा चलिए मिलते हैं नेक्स रीडिंग में तिल देन अपना ध्यान के खुद को हील रखे positive रखी so बबाई take care